प्रकार से मूतना, जो लोग हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, जातिवादी गुंडे हैं, पाखंडवादी गुंडे हैं, समझे नहीं। इन्होंने ये सोच रखा है कि हम जो जिस हिंदू राष्ट्र की कल्पना कर बैठे हैं, हिंदू राष्ट्र में ये होने वाला है भारतीय समाज के साथ, उनके मुंह पर मूता जाएगा, उनके ऊपर हंगा जाएगा। तो ये सोच है, ये विदेशी मानसिकता की नाजायज संतान है। गुफाओं में पैदा हुए ये लोग पाखंडी यहाँ भगवा धारण करके, और देखा नहीं जैसे अब ये पकड़ा गया पुलिस कस्टडी में जब गया हो, है उसकी बॉडी लैंग्वेज देखी कैसे, जैसे पुलिस उसकी नौकर हो और पुलिस वाला उसकी पीठ पर हाथ मार रहा है, जैसे
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शारिब खान। दोस्तों, जैसे जैसे 2024 का चुनाव करीब आता जा रहा है, लोगों के रंग रूप बदलते चले जा रहे हैं। दोस्तों, आप जानते होंगे कि मध्य प्रदेश के अंदर एक आदिवासी समाज के व्यक्ति के ऊपर किसी ने पेशाब कर दिया है कैमरे में। उसकी वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई है। उस सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ नंदा भाई राजपूत, जो भारतीय सेना के पूर्व जवान हैं, और इनका ये कहना है कि अगर फौजी देश के बॉर्डर पर रक्षा कर सकता है तो ज़रूरत पड़ने पर देश के अंदर लोगों की भी रक्षा करना फौजी जानता है। जिस तरह से मानवता को शर्मसार करते हुए इस शख्स ने ये काम किया है, एक आदिवासी समाज के हमारे सीधे साधे मजदूर भाई के ऊपर पेशाब करने का काम किया है, वो माफ़ करने के लायक नहीं है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि नंदा भाई राजपूत इस वीडियो के अंदर बहुत कुछ बोल रहे हैं और ऐसी ऐसी भाषा, ऐसी बातें कह रहे हैं कि अगर ये शख्स गैरतमंद होगा तो कभी ज़िंदगी में इस तरह का काम दोबारा नहीं करेगा। तो नंदा भाई राजपूत से बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि भारतीय सेना के इस जवान को आखिर क्यों आगे आना पड़ा। उस समय जब भारत के अंदर हिंदू मुस्लिम का प्रोपागंडा फैलाया जा रहा है और उसके बाद अब जातिवाद पर बात आ गई है। तो शुरू करते हैं नंदा भाई राजपूत की ये वीडियो, बहुत ही धमाकेदार वीडियो होने वाली है, लास्ट तक ज़रूर देखें।
प्रकार से मूतना, जो लोग हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, जातिवादी गुंडे हैं, पाखंडवादी गुंडे हैं, समझे नहीं। इन्होंने ये सोच रखा है कि हम जो जिस हिंदू राष्ट्र की कल्पना कर बैठे हैं, हिंदू राष्ट्र में ये होने वाला है भारतीय समाज के साथ, उनके मुंह पर मूता जाएगा, उनके ऊपर हंगा जाएगा। तो ये सोच है, ये विदेशी मानसिकता की नाजायज संतान है। गुफाओं में पैदा हुए ये लोग पाखंडी यहाँ भगवा धारण करके, और देखा नहीं जैसे अब ये पकड़ा गया पुलिस कस्टडी में जब गया हो, है उसकी बॉडी लैंग्वेज देखी कैसे, जैसे पुलिस उसकी नौकर हो और पुलिस वाला उसकी पीठ पर हाथ मार रहा है, जैसे बहुत बड़ा काम करके आया हो ये, हैं किसी दलित आदिवासी इसको कह रहे हैं, उनके ऊपर मूत के आ रहा है ये लोग। तो एक बात बताइए, उसकी जहनीत क्या सी होगी उस आदमी की? जातिवादी गुंडा है वो। और लोग कोई कह रहे हैं अभी दलित अपनी आवाज़ उठाने लगे तो उसे जातिवादी कह देंगे, पिछड़ा अपनी आवाज़ उठाने लगे उसे जातिवादी कह देंगे, अन्य समाज का सिख उठाने लगे तो उसे जातिवादी कह देंगे, मुस्लिम कोई उठाने लगे तो उसे कह देंगे। तो ये धर्म मजहब जात पात के नाम पर जो उन्माद मचा रखा है इस सरकार ने, पाखंडवादियों की सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी का विधायक था, उसका जनप्रतिनिधि था ये, ठीक है, ये धर्म और ठेकेदार बनते फिरते हैं। आप मुझे बताओ, जिस आदिवासी को कहते हैं कि आदिवासी कौन थे, योगी जी ने भी कहा था कि आदिवासी कौन थे, हनुमान जी थे।
आदिवासी कौन है कि शिव थे? तो एक बात बताओ, जो शिव थे, जो शिव शिव के जो पूर्वज, शिव जो इनके पूर्वज थे आदिवासियों के, या हनुमान जी पूर्वज थे इनके आदिवासियों के, तो उनके वंशजों के ऊपर मूता और हंगने जैसी घटनाएँ आएंगी क्या सामने? आप बताओ, ये धर्म की रक्षा करिए ना धर्म के हैं, ना मजहब के हैं, ना इंसानियत के हैं, ना मानव मानवता के हैं। ये पाखंडी हैं, ढोंगी हैं, ये आतंकी हैं, देशद्रोही हैं। जब इनके ऊपर पोस्ट एन एस ए लगा दिया है या कुछ भी लगा दिया हो, इनकी कार्रवाई उसकी बॉडी लैंग्वेज से जैसे गिरफ्तार किया गया, वो पुलिस की गाड़ी में उतरता है, ऐसे लगता है जैसे थाने का एस एच ओ उतर के जा रहा हो, और पुलिस वाले उसके स्वागत में, और अगर वहाँ कैमरे ना लगे हो तो मुझे लगता है फूल मालाओं से उसका स्वागत किया जाता। तो इतना दबदबा उस पाखंडी का, उस ढोंगी का, उस आतंकवादी का, भगवा आतंकवादी का, जो इस तरीके से जा रहा है और उसके ऊपर पुलिस हाथ हाथ पीठ में थपथपा रही है। ऐसे लग रहा है जैसे बड़ा कितना बड़ा काम करके आया, पेशाब कर दी किसी के मुंह पे, चेहरे पे। और वो गरीब मजदूर लाचार है, वो उसकी पीड़ा क्या होगी। और उसके बाद एफिडेविट तैयार करा लिया उसने। तो कितनी बड़ी दबंगई है। किसी को जूता मारो, पेशाब करो, किसी बहन बेटी का रेप करो, और फिर उसके बाद कहते हैं जांच एजेंसियां देखेंगी, जब पॉस्को जैसे मामले लग जाएं, और उसके बाद क्या अभियान बदलवा दिए जाते हैं। तो यही स्थिति यहाँ है मामला, समझे नहीं? तो इससे देश बढ़ने वाला नहीं है और इससे ना देश आगे बढ़ रहा। इस देश के अंदर जो जाति है और धर्म और मजहब के नाम पर जो गृह युद्ध जैसी स्थिति जो बना रखी है, ये देश के लिए खतरनाक है। देश के संविधान और लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक है। देश संविधान से विज्ञान हुई है कि नहीं हुई है मुझे नहीं ज्ञात है। तो सदैव नशे में अपनी बीवी के कमरे में जाता है, अपनी बहन के कमरे में कभी घुसाता है, ये भी बताए है। नशे में सिर्फ बीवी के कमरे में जाता है, बहन के ऊपर भी जाके उसके कमरे में भी गया था बे, नशे में था, जानबूझ के अपनी जाति की अहंकार में होकर ये दलित शोषित वंचितों के ऊपर जो पेशाब करने का जो घृणित काम कर रहे हो ना, मेरे जैसा अगर क्रांतिकारी सत्ता में और शासन में होता ना तो समझे नहीं, जहां से भी पानी का डिपार्टमेंट था साफ करवा देता मैं। ऐसे ऐसे एक बात बताइए मुझे क्या न्याय मिलेगा? एक तरफ जो देश की जो राष्ट्रपति है उसको मंदिर में नहीं घुसने दिया जाता, ये स्थितियां। राष्ट्रपति को अपने अधिकार नहीं पता, राष्ट्रपति चाहे तो उसको पंडित पुजारी जो घुसने नहीं दे रहा था उसको तुरंत कस्टडी में दिलवा देती, जेल में करवा देती। ये लोगों के साथ इन्हें एक अलग ट्रीटमेंट देखा नहीं। मैंने कहा कि जो पुलिस ने कस्टडी में लिया तो उनका स्वागत था, और इनकी जगह कोई मुस्लिम होता, दलित होता, पिछड़ा होता और आदिवासी होता, किसी ने ऐसा घृणित काम किया होता तो उसकी कुटाई ठुकाई करते हुए, लटकाते हुए लाते, उसको जलील करते हुए लाते, और उसको इज्जत सम्मान के बाद वो भगवा लपेट के और ये दिखा रहा है कि मैं भगवाधारी गुंडा हूँ और ये काम करता हूँ मूतने का। हिंदू राष्ट्र के बाद ऐसा ही हाल होगा भारतवासियों का, भारत के नागरिकों का। ये हाल करने वाले हैं विदेशी मानसिकता के लोग हैं। पहले इनका डीएनए चेक किया जाए, समझे? ये देश के अंदर ये शरणार्थी आए जो पाखंडवादी हैं, जो पाखंडवादी मानसिकता के एनआरसी देशवासियों को बताते हैं, यहाँ स्वदेशी का नारा देते हैं।
और विदेशी पाखंडी हैं ये लोग, समझे नहीं? भारत के ये कभी नहीं हुए, शरणार्थी थे। अतिथि देवो भवा कहा भारतवासियों ने इनको, इन पाखंडियों को सम्मान दिया, इज्जत दी। मगर मैं इतना कहना चाहता हूँ भारतवासियों से, अगर इन लोगों से बचना चाहते हो और सही मायने में अपने हैं, इन लोगों से कहना चाहता हूँ, भारतवासियों से एक बात कहना चाहता हूँ, हाँ।
किन लोगों से? किन तरीके के?
जो ये जातिवादी गुंडे हैं, जो पाखंडी गुंडे हैं, हैं, जो आप जान ही रहे हो, जातिवादी जिसे अहंकार है अपनी जाति का कि हम सर्वश्रेष्ठ हैं, हम मूत देंगे, बलात्कार कर देंगे, कुछ भी कर देंगे, तो ये हमारे कानून क्षेत्र में ये हिंदू राष्ट्र कहता है हमें, इसका अधिकार देता है हमें।
कौन कौन है?
तो मैं इनको ये बताना चाहता हूँ भारतवासियों को, भारत के नागरिकों को, कि इनको तीन चीज़ें तीन चीज़ें देना बंद करो बिल्कुल, एक दान, एक सम्मान और एक मतदान। इनकी औकात अपने आप ज़मीन पे आ जाएगी। ये भिखारी थे, भिखारी है और भिखारी रहेंगे।
दोस्तों, अभी जिनको आपने सुना वो भारतीय सेना के पूर्व जवान हैं, इनका नाम है नंदा भाई राजपूत। और ये जो कुछ भी इस वीडियो के अंदर बता रहे हैं कि कैसे एक दानव शख्स ने मानवता को शर्मसार करने वाला ये काम किया है। दोस्तों, ऊंची जात नीची जात ऐसा कुछ नहीं होता। भारत के अंदर सभी जितने भी लोग हैं, ह्यूमैनिटी सब बराबर होती है। लेकिन कुछ ऐसी मानसिकता रखने वाले लोग जो अपने आप को ऊंची जाति का समझते हैं और दूसरे लोगों को नीची जाति का समझते हैं, ऐसे लोग हमेशा इस तरह के कांड करते रहते हैं। फ़िलहाल इस बात से पूरी दुनिया में एक बहुत ही ज़्यादा ऐसा माहौल बन चुका है कि लोग आज के दौर में भी भारत को आज़ाद हुए सत्तर, पिछहत्तर, छिहत्तर साल हो चुके हैं लगभग, और उसके बावजूद भी ऐसे लोग यहाँ पर पनप रहे हैं कि अपने से छोटे मज़दूर इंसान के ऊपर इस तरह पेशाब करने का काम करते हैं और सारी दुनिया के सामने उसकी बदनामी करने का काम करते हैं। तो इस फौजी भाई ने जितना भी धोया इस वीडियो के अंदर कम है। आपको बता दूं दोस्तों कि इस वीडियो के अंदर जो कुछ भी फौजी भाई ने कहा वो किस हद तक सही है, किस हद तक सही नहीं है, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट करना। हम इस तरह की वीडियो लेकर के आते रहे हैं दोस्तों। जब तक 2024 का इलेक्शन बीत नहीं जाता तब तक इस तरह के प्रोपागंडे बहुत सारे निकल कर आ रहे हैं। कोई बोल रहा है हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, कोई बोल रहा है खालिस्तान बनाएंगे, कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ।